नमस्कार, मैं विशाल कुमार और आप देख रहे हो B Mission TV. एक बड़ी खबर लेकर आज हम आपके बीच हाजिर हुए हैं। बड़ी खबर Jalore सुराणा प्रकरण से जुड़ी हुई है। जैसा कि आप सभी को पता ही है, BhimArmy और Bhim Sena के कार्यकर्ताओं को लगातार विरोधियों द्वारा फोन पर धमकी दी जा रही है। जो जो छैल सिंह यादव, छैल सिंह है, जो आरोपी है, उसके पक्ष में जो लोग सवाई कर रहे हैं उनके द्वारा Bhim Sena और BhimArmy के कार्यकर्ताओं को धमकी लगातार दी जा रही है फोन पर, आप सभी को पता ही है। और अब जो धमकी देने वाले हैं वो माफ़ी मांगने लगे हैं। तो उन्होंने किस तरीके से माफ़ी मांगी और कौन से, यानी धमकी तमाम लोगों ने दी और उन तमाम लोगों में से कौन से व्यक्ति ने माफ़ी मांगी है, सब कुछ जानने के लिए आप इस वीडियो में आखिरी तक बने रहें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए हम आपको पूरी खबर विस्तार से समझाते हैं। जैसा कि हम आपको बताने की कोशिश करें, कल एक सोशल मीडिया पर कॉल रिकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से वायरल हो रही थी, जो कि रवि कुमार मेघवाल, जो कि Bhim Sena के प्रदेश अध्यक्ष हैं, और भंवरलाल राजपुरोहित, जो कि एक किसी संगठन से जुड़े हुए हैं शायद, वो Bhim Sena के प्रदेश अध्यक्ष रवि कुमार मेघवाल को धमकी दे रहे थे, Bhim Sena को ललकार रहे थे, BhimArmy को ललकार रहे थे, लगातार कह रहे थे कि आप आइए मैदान में, हम आर पार की ये फलान दिखाना, तमाम तरह की वो बातें कर रहे थे। और अब उसी टाइम उन्होंने लगभग बारह घंटे के तुरंत बाद उन्होंने माफ़ी मांगी और ये जानकारी Bhim Sena के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं रवि कुमार मेघवाल ने अपने पोस्ट के माध्यम से सबके बीच साझा की है। उन्होंने अपनी पोस्ट में लिखा है, कल फोन पर धमकाने की कोशिश करने वाले भंवरलाल राजपुरोहित समेत पूरे परिवार ने देर रात माफ़ी मांगी। यानी उन्होंने कहा है कि जो धमकी देने वाला था भंवरलाल, उसके परिवार सहित पूरे परिवार ने माफ़ी मांगी है। और उन्होंने आगे लिखा है, अरे भाई फिर उड़ता तीर क्यों ही लिया। रवि कुमार मेघवाल कह रहे हैं कि उड़ता तीर क्यों लिया जब माफ़ी मांगनी थी, और माफ़ी मांगी उन्होंने। और जैसा कि आप सभी को बताइए, उसमें कॉल में कह रहे थे कि Bhim Sena के अध्यक्ष और चंद्रशेखर को दोनों को देख लेंगे, तो रवि कुमार मेघवाल ने साफ कहा था कि Chandrashekhar Azad और Bhim Sena के अध्यक्ष सतपाल तंवर हमारे भाई हैं, उनको हाथ लगा नहीं सकते। तो उस कॉल रिकॉर्डिंग में जो थोड़ी बहुत जो बातें हैं जिससे आप समझ सको कौन से कौन किस कॉल रिकॉर्डिंग की बात कर रहे हैं, उसको हम थोड़ा आपको सुनवा दें।
और एड्रेस भी देता हूँ, सुराणा में बैठा हूँ, अगर जिसके अंदर दम है तो आ जाओ।
कि तेरे जैसे छत्तीस अपवाद को रोज देखते हैं। चंद्रशेखर रावण हमारा भाई है, सतपाल तंवर हमारा भाई है।
हम्म, तो सुराणा में नहीं नहीं नहीं, ठीक है। और वो, और वो चीज में मैं सब कुछ जानता हूँ कि वहां पे मटकी थी कि नहीं थी, कि क्या था कि क्या नहीं था।
हाँ बोलिए। अरे तो भाई साहब आप सत्यापित करोगे क्या इसको आप? हैं?
सत्यापित की बात नहीं है, इस चीज की वो बात नहीं है।
आप करोगे क्या सत्यापित? क्या नाम है आपका?
मेरा नाम भंवरलाल है, आप जाके सर्च करना।
भंवरलाल, पूरा नाम क्या है आपका?
हाँ,
पूरा नाम क्या है आपका?
मेरा भंवरलाल राजपुरोहित।
हाँ, भंवरलाल राजपुरोहित नाम है आपका। भंवरलाल जी, आप सत्यापित करेंगे इस बात को?
हम्म, इस बात को तो साबित हो चुका, ऑलरेडी साबित हो चुका है।
ये वह मटकी थी या नहीं थी? अरे आप सत्यापित।
सुना इस कॉल रिकॉर्डिंग को सुनने के बाद आप पूरा मामला समझ ही गए होंगे। इस पूरे घटनाक्रम पर आपकी क्या राय है, आप हमें अपने कमेंट में अवश्य अपनी राय देना। फिलहाल आप देख रहे थे B Mission TV. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।